Hello and welcome to loveneeshsirkiclass. आज की शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 38 जो कि कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है गणित विषय से और आज इसमें हम प्रायोगिक ज्यामिति के अंतर्गत त्रिभुज की रचना करना सीखेंगे। तो चलिए बिना समय गंवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। आइए विचार और चर्चा करें। किसी तल में एक बंद आकृति जिसकी तीन भुजाएँ तथा तीन कोण होते हैं उसको क्या कहते हैं? फिर से सुनिए, किसी तल में एक बंद आकृति जिसकी तीन भुजाएँ और तीन कोण होते हैं उसको क्या कहते हैं? तो इसका उत्तर आप लिखेंगे त्रिभुज। क्या लिखोगे? त्रिभुज। फिर एक त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग कितना होता है? तो वो आपने लिखना है 180 डिग्री। फिर भुजाओं और कोणों के आधार पर त्रिभुजों का वर्गीकरण लिखिए। तो सबसे पहले आप लिखोगे भुजाओं के आधार पर। भुजाओं के आधार पर तीन तरीके के होते हैं। पहला समबाहु, जिसकी तीनों भुजाएँ बराबर होती हैं। दूसरा सम द्विबाहु, यानी जिसमें दो भुजाएँ बराबर होती हैं, ठीक है। और तीसरा आप लिखेंगे, मैं यहाँ साइड में लिख देता हूँ, विषम बाहु। आपको नजर आ रहा है विषम बाहु त्रिभुज। हम इसको एक साफ पेज पर भी लिख लेते हैं। तो देखो, भुजाओं के आधार पर तीन प्रकार के त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज जिसमें तीनों भुजाएँ बराबर होती हैं, उनकी लंबाई बराबर होती है, समद्विबाहु त्रिभुज जिसमें दो भुजाओं की लंबाई बराबर होती है, और विषमबाहु त्रिभुज जिसमें तीनों भुजाओं की लंबाई अलग-अलग होती है। फिर कोणों के आधार पर भी तीन प्रकार के त्रिभुज होते हैं। न्यून कोण त्रिभुज जिसमें कि एक कोण 90 डिग्री से कम का हो, अधिक कोण त्रिभुज जिसमें एक कोण 90 डिग्री से ज़्यादा का हो, और समकोण त्रिभुज जिसमें एक कोण 90 डिग्री का हो। तो इस तरह से हमें इसका उत्तर लिखना है। चलिए अब आगे की worksheet करते हैं। आओ सीखें कि दिए गए मापों से त्रिभुज कैसे बनाया जाता है। हमें याद रखना चाहिए कि एक त्रिभुज में छह भाग होते हैं, तीन भुजाएँ और तीन कोण। एक त्रिभुज की रचना की जा सकती है यदि निम्नलिखित माप समूह में से कोई एक दिया हो, या तो तीनों भुजाएँ दी गई हों, या कोई दो भुजाएँ तथा उनके बीच का कोण, कोई दो कोण तथा उनके बीच की एक भुजा, और समकोण त्रिभुज में कर्ण तथा एक भुजा। दिए गए माप के साथ एक त्रिभुज की रचना करने के लिए हमें पहले से हमें पहले एक रफ स्केच बनाना चाहिए उसका, और फिर ताकि हमें उसकी आकृति का पता चल जाए और फिर हमें उसे बनाना चाहिए। तो चलिए इसको उदाहरणों की मदद से सीखते हैं।
आइए जब तीनों भुजाओं की लंबाई ज्ञात हो तो इसको उदाहरणों की मदद से कैसे करते हैं देखते हैं। उदाहरण, एक त्रिभुज ABC की रचना कीजिए जबकि AB 5 सेंटीमीटर हो, BC 6 सेंटीमीटर हो और CA 7 सेंटीमीटर हो। तो कैसे? सबसे पहला चरण क्या है? हमें पहले दी हुई माप की एक रफ आकृति हम खींच लेते हैं, उसको हमें उससे अच्छा रहता है कि पता चल जाएगा कि इस प्रकार का त्रिभुज है। तो इस तरीके की आकृति बनेगी। मैं मान लीजिए ए बी पाँच सेंटीमीटर, बी सी छः सेंटीमीटर थोड़ा सा बड़ा, और ए सी जो कि सबसे लंबी भुजा है वो सात सेंटीमीटर, तो इस तरीके से वो बन जाएगा। तो फिर ये तो रफ आकृति थी, अब सही से बनाते हैं। छः सेंटीमीटर लंबाई का एक रेखाखंड बी सी लेते हैं। तो सबसे पहले हमने स्केल की सहायता से छः सेंटीमीटर का लाइन पहले एक तो रेखा बना लो और फिर ज़ीरो पे निशान लगाओ और छः सेंटीमीटर पर, तो ये बन जाएगा छः सेंटीमीटर का एक रेखाखंड। तो छः सेंटीमीटर हमारे पास हमारे पास आ गया बी सी। फिर इसके बाद आपको क्या करना है, बिंदु बी से बिंदु ए तक पाँच सेंटीमीटर की दूरी पर है, तो बिंदु बी से बिंदु ए, देख रहे हैं, बिंदु बी से बिंदु ए पाँच सेंटीमीटर की दूरी पर है, अतः बी को केंद्र मानकर और पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या लेकर, यानी प्रकार को आपने पाँच सेंटीमीटर तक खोलना और एक चाप लगा देनी है, जो कि आकृति नंबर तीन है। फिर क्या करोगे, सी से बिंदु ए सात सेंटीमीटर की दूरी पर है। हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि सी ए की लंबाई यानी ए सी की लंबाई सात सेंटीमीटर है, तो हमें सात सेंटीमीटर, देखो यहाँ पे लिखा भी है आगे कि सी को केंद्र मानकर और सात सेंटीमीटर त्रिज्या लेकर एक चाप खींचनी है, और यहाँ पर हमें प्रकार की नोक रखनी है और सात सेंटीमीटर खोलते हुए एक चाप और लगा देनी है। तो जो ये बिंदु आएगा ना, ये ये बन जाएगा ए, जैसा कि दिखाई भी दे रहा है आपको। यह इन दोनों चापों का प्रतिच्छेदी बिंदु ए है। ए बी और ए सी को जोड़िए और ए बी सी त्रिभुज तैयार है। इस तरीके से आप ए बी को जोड़ेंगे, फिर बी सी तो पहले से ही बना हुआ था और ए सी को आप स्केल की सहायता से जोड़ देंगे, तो आपका त्रिभुज कुछ ऐसा बन जाएगा। ठीक है, आप इसको सही ढंग से जोड़िएगा इस तरीके से। तो इस तरह से हमारे ये त्रिभुज की रचना हो जाएगी। चलिए अब अभ्यास के प्रश्न करते हैं। पहला प्रश्न है कि पाँच सेंटीमीटर भुजा वाले एक समबाहु त्रिभुज की रचना कीजिए। समबाहु का मतलब जिसमें तीनों भुजाओं की लंबाई एक जैसी होगी, यानी कि पाँच सेंटीमीटर होगी। तो मैं आज आपको यहाँ पर करके दिखा रहा हूँ, आपको बहुत आसानी से आप इसको कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, पहले तो आप पाँच सेंटीमीटर लंबा एक क्या खींचोगे? रेखाखंड खींचोगे। मान लो ये पाँच सेंटीमीटर होगी इसकी लंबाई और इसका नाम आप रख दोगे बी और सी। ठीक है, अभी तीनों की लंबाई एक जैसी होनी चाहिए। अब अपने प्रकार को कितना खोलना है? प्रकार को आपने पाँच सेंटीमीटर खोलना है। मैं यहाँ लिख दूँ, प्रकार को पाँच सेंटीमीटर खोलें। ठीक, और क्या करना है? बी को केंद्र मानकर यहाँ पर प्रकार की नोक आप कहाँ रखोगे? बी पर रखोगे। और पाँच सेंटीमीटर पर, पाँच सेंटीमीटर पर क्या करोगे? एक ऐसे करके एक चाप लगा दोगे। ठीक, और फिर सी, सी पर प्रकार को रखोगे और पाँच सेंटीमीटर ही खुला रहने दोगे और यहाँ पर एक चाप लगा दोगे इस तरह से। तो आपको ये बिंदु क्या मिल जाएगा? ए बिंदु मिल जाएगा। फिर आप ए और बी को ज्वाइन करें और ए और सी को ज्वाइन करेंगे। तो आप ध्यान से देखना कि इन तीनों की लंबाई पाँच सेंटीमीटर ही होनी चाहिए। तो ये बन जाएगा एक समबाहु त्रिभुज। क्या बन जाएगा? समबाहु त्रिभुज। ठीक है, ऐसे बना के देखना इसको। फिर है दूसरा प्रश्न, एक त्रिभुज DEF खींचिए जिसमें DE और DF बराबर चार सेंटीमीटर हो और EF की लंबाई छः सेंटीमीटर हो। तो बहुत आसान है, सबसे पहले आप क्या करोगे, एक छः सेंटीमीटर का रेखाखंड बनाओगे। ठीक है, और स्केल से बनाना है, ये ज़ीरो पर एक पॉइंट लगाओगे और छः सेंटीमीटर पर लगाओगे। तो ये, और इसको आपने नाम देना EF। क्या नाम देना? EF। और इसको क्या करोगे आप, यहाँ पर लिख दोगे ये होगा छः सेंटीमीटर का आपका। ठीक है, फिर इसके बाद आपको प्रकार को खोलना है। प्रकार को, प्रकार को चार सेंटीमीटर खोलें। ठीक है, मैं यहाँ लिख भी रहा हूँ। और आप क्या करोगे, ई पर प्रकार की नोक रखोगे, ई पर प्रकार की नोक रखोगे और चार सेंटीमीटर पर क्या करोगे, एक चाप लगा दोगे। चार सेंटीमीटर होना चाहिए ये, ठीक है। और यहाँ से भी चार सेंटीमीटर होना चाहिए। एफ पर प्रकार की नोक रखोगे, यहाँ से भी चार सेंटीमीटर, तो इस तरह से लगाओगे चार चार सेंटीमीटर, दोनों तरफ से चार सेंटीमीटर होना चाहिए, दोनों तरफ से, ठीक है। और फिर इसको आपस में आप क्या करोगे, ज्वाइन करोगे, और ये दोनों की दोनों जो लाइन होनी चाहिए, दोनों भुजाएं जो होनी चाहिए, ये चार सेंटीमीटर होनी चाहिए। कितनी? चार सेंटीमीटर, याद रखना, तभी आपका ये त्रिभुज बनेगा। और इसका नाम दोगे डी। तो डी ई चार सेंटीमीटर, डी एफ चार सेंटीमीटर और ये छः सेंटीमीटर होना चाहिए। कुछ इस तरीके का त्रिभुज आपका बनेगा।
फिर तीसरे प्रश्न में आपको कोई त्रिभुज नहीं बनाना, बस ये पूछा है कि क्या एक त्रिभुज बनाना संभव है जिसकी भुजाएँ तीन सेंटीमीटर, छः पॉइंट दो सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर है तो आप लिख दोगे हाँ। इसका उत्तर क्या आ जाएगा? हाँ। और आ, क्यों आ जाएगा? सुन लीजिए, आप लिखोगे क्योंकि यहाँ पर दो भुजाओं का माप तीसरी भुजा से बड़ा है। तो इसका उत्तर आपने क्या लिखना है कि दो भुजाओं का माप तीसरी भुजा से बड़ा है। फिर चौथा है, चौथे में भी बनाना नहीं है। एक त्रिभुज पी क्यू आर खींचिए जिसमें पी क्यू बराबर पाँच सेंटीमीटर, क्यू आर बराबर तीन सेंटीमीटर और आर पी बराबर आठ सेंटीमीटर हो। तो क्या इस त्रिभुज की रचना संभव है? तो देखो इसमें बनाना नहीं है, इसमें आप लिखोगे नहीं, और इसका जो उत्तर लिखो, आप लिखोगे कि इस त्रिभुज में, आप लिखोगे, इस त्रिभुज में मत लिखो, ये लिखो कि नहीं क्योंकि त्रिभुज तभी बनाया जा सकता है जब उसकी दो भुजाओं का माप तीसरी भुजा से बड़ा हो। ठीक है, आपने ये लिखना है। और यहाँ पर आप देखोगे तीन जमा पाँच, तीन और पाँच कितने होते हैं? आठ सेंटीमीटर बराबर आठ सेंटीमीटर, तो ये नहीं बन सकता। ठीक है, आपने बस इसका उत्तर यही लिखना है, बनाना नहीं है। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और टेलीग्राम ऐप पर हमारा चैनल ज्वाइन करना ना भूलें। लेकिन ये भी याद रखें, घर से बाहर निकलते समय मास्क अवश्य लगाएँ और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण अवश्य कराएँ, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।